श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज कुंडली में बारवे भाव में रहेंगे इस दिन आप मांसिक रूप से परेशान रहोगे एनरजी की कमी रह सकती है कामों में अडचनिव रुकावटे देखने को मिल सकती है अगर आप बिजनेस करते है तो आज कोई महत्वपुर्ण निर्णय ना ले तो ज्यादा करताना भी पढ़ सकता है आज फिजूल के खर्चे काफी हो सकते है तो खर्चे पर लगाम लगाए लापरवाही बरतने से आज बिजनेस में किसी प्रकार का नुकसान भी हो सकता है नोकरी पेशा लोगों के लिए मांसी परेशानिया रह सकती है अगर कोई आप से तू-तू में में करता भी है तो भी उस पर ध्यान ना दे क्योंकि आज किसी भी तरह के विवाद में पढ़ना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा आज आप अगर अपने काम से काम रखते है खुद को काम में बिजी रखते है तो ज्यादा अच्छ रहेगा घर परिवार में भी पर उत्पन होने की संभाव न रहेगी आज हर काम समझदारी से करे किसी प्रकार का विवाद उत्पन ना होने दे स्टूडन्स के लिए भी समय थोड़ा परेशानी भरा रहेगा पढ़ाई से अलग चीजों में मन लगेगा ध्यान भटकेगा अपने लक्षपर केंदरित कर पा अगर आपका कोई विदेश में रहता है तो उनसे भी आपकी बातचीत इस समय में बढ़ सकती है तो विदेश से जुड़े मुद्धों पर आपको लाभी लाभ मिल रहा है लेकिन बाकी सारे ख्षेत्रों में नुकसान होने की संभाव नहीं रहेगी अगर स्वास्ते की बा की सावीत हो सकता है दोस्तों ये राशी फल्चनद्र राशी पर आधारित है कभी-कभी हमारी परस्टनल कुणदली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दीख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा